जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों, इस समय हम हैं Indian Army की ऑफिशियल वेबसाइट पर और आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं Indian Army में निकली एक और भर्ती की जानकारी। तो दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखते रहिएगा और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, दोस्तों के साथ में शेयर करना और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो दोस्तों, आप सभी को बता दें कि ये जो भर्ती है इसके जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन हैं वो 20 दिसंबर से 2 फरवरी 2021 के बीच में आप कर सकते हैं। Indian Army की ऑफिशियल वेबसाइट www.joinindianarmy.nic.in, ठीक है। अभी बात कर लेते हैं दोस्तों कि यहाँ पर कौन-कौन सी ट्रेड्स के लिए भर्ती निकली हुई है। तो आपके लिए सबसे पहले हम बता दें कि यहाँ पर काफ़ी सारे ट्रेड्स के लिए भर्ती निकली हुई है, जिसमें सबसे पहले दोस्तों सोल्जर जनरल ड्यूटी की भर्ती है। इसके लिए आपको एज लिमिट साढ़े सत्रह से इक्कीस साल और आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो एक अक्टूबर उन्नीस सौ निन्यानवे से एक अक-, एक अप्रैल 2003 के बीच में होना ज़रूरी है। उसके बाद में आपकी हाइट दोस्तों जो है वो 166 सेंटीमीटर एंड आपका जो चेस्ट है वो 77 सेंटीमीटर होना अनिवार्य है। आप सभी के काफ़ी सारे कमेंट्स आते हैं जब आप हाइट का कॉलम देखते हैं कि सर आर्मी में हाइट तो 170 सेंटीमीटर लेते हैं, आप 166 या 155 जो भी है मैं बताता हूँ वो कैसे ले रहे हैं। तो आप सभी को दोस्तों पता होना चाहिए कि आर्मी में जो हाइट होती है वो स्टेट के हिसाब से ली जाती है। किस स्टेट में कितनी हाइट ली जाएगी इस पर मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना के अपलोड कर चुका हूँ। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो उस वीडियो को आप हमारे चैनल पर विजिट करके देख सकते हैं। सोल्जर जनरल ड्यूटी के लिए अप्लाई करने को आपको टेंथ पास होना ज़रूरी है, जिसमें आपके 45% मार्क्स होना चाहिए और किसी भी सिंगल सब्जेक्ट में 33% मार्क्स से कम नहीं होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद दोस्तों हम बात कर लेते हैं सोल्जर टेक्निकल की, ठीक है। तो सोल्जर टेक्निकल की भर्ती के लिए दोस्तों आपके लिए जो एज लिमिट है वो है साढ़े सत्रह से तेईस साल और आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो एक अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे से एक अप्रैल 2003 के बीच में। हाइट आपकी 165 सेंटीमीटर और चेस्ट आपका 77 सेंटीमीटर प्लस 5 सेंटीमीटर का एक्सपेंशन, ठीक है। सोल्जर टेक्निकल में अप्लाई करने के लिए आपको टेन प्लस टू यानी कि इंटरमीडिएट एग्जाम पास होना चाहिए और आपके पास में साइंस में physics, chemistry, math and English ये चार सब्जेक्ट होना जरूरी है। ओवरऑल जो आपकी ट्वेल्थ में परसेंटेज है वो आपकी 50% और किसी भी सिंगल सब्जेक्ट में आपके 40% मार्क्स से कम नहीं होने चाहिए।
उसके बाद में आता है दोस्तों सोल्जर टेक्निकल नर्सिंग असिस्टेंट, ठीक है। तो नर्सिंग असिस्टेंट की भर्ती के लिए आपको साढ़े सत्रह से तेईस साल तक आपकी जो एज लिमिट होनी चाहिए। एक अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे से एक अप्रैल 2003 के बीच में आपकी डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए। 165 सेंटीमीटर आपकी हाइट होनी चाहिए और 77 सेंटीमीटर आपका चेस्ट होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों वेट का कॉलम आप देख रहे हैं कि यहाँ पर खाली है। पहले आपको पता है कि आर्मी में 50 केजी वेट लिया जाता था, लेकिन अभी दोस्तों इस साल में जो भर्तियाँ होनी हैं या फिर आज के बाद में जो भी भर्तियाँ होंगी उन भर्तियों में एज और हाइट के हिसाब से वेट लिया जाएगा। तो उस पर भी मैंने दोस्तों एक सेपरेट वीडियो बना के अपलोड की हुई है, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप उस वीडियो को भी जाकर देख सकते हैं। तो सोल्जर ए एम इसके लिए नर्स नर्सिंग असिस्टेंट एएमसी में आपको भर्ती देखने के लिए टेन प्लस टू यानी कि इंटरमीडिएट एग्जाम पास होना चाहिए। आपके पास में सब्जेक्ट फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और इंग्लिश ये चार सब्जेक्ट होना ज़रूरी हैं और किसी भी सब्जेक्ट में आपके चालीस परसेंट मार्क्स से कम नहीं होना चाहिए और ओवरऑल आपके फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए, ठीक है। उसके बाद दोस्तों हम बात करते हैं सोल्जर क्लर्क के बारे में, ठीक है। तो सोल्जर क्लर्क की भर्ती देखने के लिए आपको जो एज लिमिट है वो आपकी साढ़े सत्रह से तेईस साल, एक अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे से एक अप्रैल 2003 के बीच में आपकी डेट ऑफ बर्थ, हाइट आपकी 162 सेंटीमीटर एंड चेस्ट आपका 77 सेंटीमीटर। क्लर्क की भर्ती देखने के लिए आपके लिए आर्ट, कॉमर्स, साइंस आप किसी भी सब्जेक्ट से आपको इंटरमीडिएट क्लास पास होना चाहेंगे, लेकिन इंटरमीडिएट में आपके 60 परसेंट ओवरऑल मार्क्स और किसी भी सिंगल सब्जेक्ट में 50 परसेंट मार्क्स से कम नहीं होने चाहिए, ठीक है। उसके बाद में आप में ट्वेल्थ में आपके पास में इंग्लिश और मैथ होना ज़रूरी है। मतलब कहने का ये है कि आपको जो ट्वेल्थ का एग्जाम है उसमें आपके पास में इंग्लिश और मैथ अगर है तभी आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद में आता है दोस्तों सोल्जर ट्रेड्समैन और सोल्जर ट्रेड्समैन एट्थ पास, ठीक है। आप सभी को मैं बार बार बता चुका हूं कि एट पास की भर्ती ओनली मेस कीपर और हाउस कीपर ट्रेड्समैन के लिए होती है और बाकी जो ट्रेड्स हैं जैसे कि hair dresser, chef steward, support staff, tailor, washerman जो भी हैं इनकी टेंथ पास से भर्ती होती है। तो दोस्तों साढ़े सत्रह से तेईस साल दोनों के लिए एज ली जाती है। डेट ऑफ बर्थ आपकी एक अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे से एक अप्रैल 2003 के बीच में होनी चाहिए। हाइट आपकी 166 सेंटीमीटर और चेस्ट आपका 76 सेंटीमीटर होना जरूरी है, ठीक। टेंथ पास वाली जो ट्रेड्समैन की भर्ती है इसमें आपके लिए tenth tenth pass only simple pass होना चाहिए, जिसमें आपके थर्टी थ्री परसेंट मार्क्स से कम नहीं होनी चाहिए, ठीक है। और मेस कीपर और हाउस कीपर ट्रेड्समैन की अगर आप भर्ती देखना चाहते हैं तो आपको क्लास एट सिंपल पास होना चाहिए, आप इसमें भर्ती देख सकते हैं। उसके बाद में दोस्तों हम बात कर लेते हैं इस भर्ती से रिलेटेड फिजिकल के बारे में, और उसके बाद में हम आपको बताएंगे कि ये भर्ती किस किस स्टेट के लिए है, कौन कौन सी डिस्ट्रिक्ट के लिए है, किस आर के अंडर में निकाली गई है।
तो आप यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि जो 1.6 किलोमीटर की रनिंग है उसके लिए आपको दो ग्रुप दिए जाएंगे, ग्रुप वन और ग्रुप टू। ग्रुप वन पाँच मिनट तीस सेकंड तक होगा और ग्रुप सेकंड पाँच मिनट इकतीस सेकंड से पाँच मिनट पैंतालीस सेकंड तक होगा। अगर आप अपने रेस को ग्रुप वन में पास करते हैं तो आपकी जो मार्क्स हैं वो सिक्सटी और अगर ग्रुप सेकंड में आते हैं तो फोर्टी एट मार्क्स आपको दिए जाएंगे। अगर आप दस पुलअप्स लगाएंगे तो आपको चालीस मार्क्स, नौ पुलअप्स लगाएंगे तो थर्टी थ्री, आठ पुलअप्स लगाएंगे तो एट ट्वेंटी सेवन, सात पुलअप्स लगाते हैं तो आपको ट्वेंटी वन और छः पुलअप्स लगाते हैं तो आप सिक्सटीन मार्क्स लेंगे। लेकिन अगर आप छः पुलअप्स भी लगाते हैं, आपसे पुलअप नहीं लगती हैं तो अभी घबराने की ज़रूरत नहीं है, आप छः पुलअप्स में ही पास हो सकते हैं, ठीक है। नाइन फीट डिच और जिगजैग बैलेंस आपको नीड टू क्वालिफाई है, इसके लिए आपको कोई भी नंबर नहीं दिया जाएगा, ठीक है। उसके बाद मैं आपको एक बहुत ज़रूरी बात बता दूं कि ये जो आपके नंबर हैं केवल आपको सोल्जर जीडी और सोल्जर ट्रेड्समैन की भर्ती के लिए आपको फिजिकल के नंबर मिलेंगे। बाकी दोस्तों soldier technical, soldier nursing assistant, clerk, store keeper, इनके लिए आपको केवल जो फिजिकल है उसको क्वालिफाई करना ज़रूरी है। इसमें आपके लिए कोई भी रिटन एग्जाम में या फिर मेरिट लिस्ट में आपके फिजिकल के मार्क्स नहीं जुड़ते हैं, ठीक। चलिए दोस्तों, अब आपको बताने का समय आ गया है कि ये जो भर्ती है वो किस एआरओ के अंडर में निकली है और ये भर्ती में कौन-कौन सी डिस्ट्रिक्ट्स के बच्चे हैं वो भर्ती देख सकते हैं। तो ये जो भर्ती है दोस्तों वो निकली है कालीकट एआरओ, केरला एआरओ, केरला में। तो अगर आप केरला स्टेट के रहने वाले हैं तो आप इस भर्ती में शामिल हो सकते हैं, ठीक है। Army recruiting rally at Kannur Kerala, venue will be intimated later, ठीक है। ये जो भर्ती है वो कन्नूर में है दोस्तों और इकतीस मार्च 2021 तक ये भर्ती चलेगी, मतलब 20 फरवरी 2021 से 31 मार्च 2021 तक ये भर्ती चलेगी। और इस भर्ती में आपके ये जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं यहाँ पर दी गई हैं, आप इनको पढ़ सकते हैं। इन डिस्ट्रिक्ट्स के जो बच्चे हैं वो जाकर इस भर्ती में शामिल हो सकते हैं, ठीक है। तो ये जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं दोस्तों वो हैं कोझिकोडे, उसके बाद में कसरगोड, उसके बाद में कन्नूर, उसके बाद में मलापुरम, उसके बाद में पलक्कड़, उसके बाद में है दोस्तों तरसौर, उसके बाद में वायनाड है and UT of Mahe and Lakshadweep, ठीक है। अगर आप इन स्टेट्स के रहने वाले हैं, इन सॉरी डिस्ट्रिक्ट्स के रहने वाले हैं तो आप इस भर्ती में शामिल हो सकते हैं। बाकी दोस्तों अधिक जानकारी के लिए आपको ये जो नोटिफिकेशन है हमारे Telegram channel ShivaOnlineClasses पे मिल जाएगा, आप वहां से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में दोस्तों बस इतना ही, कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।